अपनी बह भाभी के साथ उन्होंने अ, मतलब एक रूम में थे बगैर कपड़ों के मैंने उनको देख लिया।
क्या?
अ, भाभी के साथ नाजायज़ संबंध बनाते हुए मैंने अ, एक कमरे में उनको देख लिया, घर ही
हाँ। मतलब आप अंदर ही अंदर उस घर में घुटन महसूस कर रही थी और घुट-घुट के जी रही थी।
घुटन बहुत, बहुत ज़्यादा घुटन में कहा
तो क्या आपको लगता है कि यूपी की जो पुलिस है, जो वहाँ के अ, न्याय व्यवस्था है, उसने पैसा खा रखा है?
मुझे वहाँ से हाँ, उन्होंने पैसा
योगी बाबा, बुलडोज़र वाले बाबा आपके यूपी की पीड़िता बिहार में आकर महिला विकास मंच से मदद माँगती है जब
हो, अगर दूसरी भी हो जाती है तो वैसे ही नशेड़ी या फिर अ, जुएबाज़ वाले आदमी मिलते हैं, तो उससे अच्छा है कि मैं सिंगल ऐसे ही रहूँ।
सही है। कहते हैं अरेंज मैरिज अच्छा होता है, अरेंज मैरिज का का भी रिज़ल्ट इस तरह से हो सकता है कि आपकी जो अ, पति है या पत्नी है, छोड़-छाड़ के भाग सकता है, दूसरे से शादी कर सकता है। तो ये अनहोनी
हाथ जोड़कर योगी से कहा था कि अ, अगर मेरा मतलब जो भी है मेरा हिसा मतलब जो भी है मुझे न्याय दिलवा दीजिए आप और अगर नहीं मुझे न्याय लूँगी क्योंकि मैं बहुत है।
उसकी तो पहले से शादी हो गई है, एक और शादी हो गई है, तो अगर आप रहिएगा तो फिर 2-2 बीवियाँ हो जाएँगी उसकी, क्या फिर आप रहना चाहिएगा?
हाँ। नहीं, 2 भी नहीं, नहीं फिर मैंने वहीं पे अ, मैं ज़हर अ, मैंने ज़हर खा लिया और मैंने आत्महत्या करने की भी कोशिश की थी।
अभी हमारे साथ यूपी की कोमल है, जिनका पति पहले अपनी भाभी से संबंध बनाता है, उसके बाद भाभी की बहन से शादी कर कोमल को छोड़ देता है। अभी कोमल महिला विकास मंच के ऑफिस अ, पटना में पहुंची हुई है। कोमल से जानेंगे क्या कुछ हुआ है, कैसे हुआ है और ये क्यों नहीं आगे कुछ कर पा रही है। बेचारी का जिंदगी होगा तो होगा क्या? पहले कोमल ये बताइए कहाँ से हैं आप?
मैं यूपी में उन्नाव से हूँ।
उन्नाव से, अच्छा।
हाँ जी, उन्नाव में अ, मतलब मिट्ठूखेड़ा गाँव है अ, मतलब ये 84 थाना है और तहसील सफ़ीपुर है, वहाँ से पति का नाम राम कुमार है।
अ, पति का क्या नाम है? राम कुमार, करते क्या हैं?
हाँ जी। अ, मतलब परचून की शॉप है, ट्रैक्टर-वैक्टर है घर में तो यही अ
मतलब अच्छे नॉर्मल अच्छे फैमिली से, मिडल क्लास फैमिली से।
हाँ, मिडल क्लास।
आपकी शादी हुई है?
हाँ जी, मेरी शादी हुई थी अरेंज मैरिज अ, सन 2020 में 18 फरवरी को हुई थी।
कितने साल? 18 मतलब लगभग 4 साल हो हो गए हैं।
हाँ, 4 साल हो गए, साढ़े 4 साल।
साढ़े 4 साल। ये बताइए कि आपने अपने पति को अपने भाभी के साथ कब पकड़ा और कैसे पकड़ा?
अ, मैं मेरी शादी के 6 महीने हो गए थे। उससे पहले भी मैंने कई लड़कियों के साथ उनके अ, मतलब चैट-वैट देखा था फ़ोन पर, तो मैंने वो सारी चीज़ें इग्नोर की थी। फिर उसके बाद उन्होंने अ, अपनी बह भाभी के साथ उन्होंने अ, मतलब एक रूम में थे बगैर कपड़ों के मैंने उनको देख लिया।
क्या?
अ, भाभी के साथ नाजायज़ संबंध बनाते हुए मैंने अ, एक कमरे में उनको देख लिया, घर ही में जब मैं ससुराल में थी।
हाँ। घर ही में?
हाँ।
उस घर में अ, आपके सास भी थे, ससुर भी थे और भाई भी था, जिनकी अ, वाइफ के साथ आपका पति संबंध बना रहा था, वो भाई भी था?
सभी लोग थे सभी लोग थे। हाँ, सारे लोग थे और जब मैंने देख लिया तो मैंने अ, कहा कि अगर आपको यही सब करना था तो हमसे शादी क्यों की?
हुँ।
और अ, अगर शादी की है तो आप कंटिन्यू करो आप क्योंकि अ, मैं अब कहाँ जाऊँगी, ठीक है? एक औरत की शादी होने के बाद वो कहाँ जा स मतलब कहाँ जाएगी? और इतनी जल्दी कोई उसे अ, समाज भी उसे ही अ, अगर गलतियाँ अगर आदमी करता है तो समाज भी औरत पे ही कितनी भी अच्छी औरत हो, उस पर उँगलियाँ उठाती है।
जी।
तो मैंने उसे समझाने की कोशिश की, उसके बाद जब वो नहीं मुझे फिर फिर उसने मुझे काफ़ी पीटा इसी बात को लेकर।
अच्छा, जब आपने अपने भाभी के साथ अपने पति को पकड़ पकड़ा, तो आप अपने भसुर जो होते हैं उनसे नहीं कहा कि आपकी अ, जो पत्नी है मेरे पति के साथ क्या कर रही है? आप अपने ससुर से, सास से नहीं कहा ये बात है?
मैंने अ, मैंने सास-ससुर, हस्बैंड, जेठ-जेठानी, ननद मतलब जेठ से भी कहा अ, जेठानी की तो थी उसके साथ, सबसे कहा तो उन लोगों ने उल्टा मुझ पर ही चढ़कर बैठ गए।
हाँ। क्या बोला उन्होंने?
मुझे ही गलत कहा कि अ, सभी लोग करते हैं, सबके घर में ऐसा होता है, ये है, वो है, ये स रहना है तो रहो, नहीं तो निकल जाओ मेरे घर से, ये सारी चीज़ें मुझसे बोली। और जब मैंने सोचा जब मैंने देखा कि यहाँ से काम नहीं होगा, ठीक है? यहाँ कोई नहीं समझाने वाला उसे, तो मैंने अपने मम्मी-पापा से बताया। जब मैंने अपने मम्मी-पापा से बताया तो उसको ये चीज़ बुरी लगी मेरे पूरे ससुराल वालों को कि मैंने क्यों बता दिया अपने मम्मी-पापा को। उसका मानना ये था कि मैं सब कुछ देखकर बर्दाश्त करती रहती और मैं कुछ कहती नहीं किसी से।
मतलब आप अंदर ही अंदर उस घर में घुटन महसूस कर रही थी और घुट-घुट के जी रही थी।
घुटन बहुत, बहुत ज़्यादा घुटन मैं रोज़ मैं ऐसा कोई दिन नहीं जाता था जिस दिन मैं रोती नहीं थी।
अच्छा, एक बात बताइए, आपकी भाभी से आपका पति, आपकी भाभी क हाँ।
मेरी भाभी से नहीं, मेरी जो अ, मतलब मेरे हस्बैंड हाँ, जेठानी जेठानी।
जेठानी, आपकी जेठानी की बहन से कब शादी हुआ फिर?
उसकी शादी अ, उस मई में हुई थी अ, सन 2000 अ, 22 में 22 में मई में।
कब? 22 में, फिर आप 2 साल से चुप क्यों बैठी थी?
अ, चुप में मैं नहीं बैठी थी, मैं यूपी में हर जगह मैं गई और मीडिया-वीडिया वाला भी मैटर काफ़ी हुआ। मैं चुप नहीं बैठी थी, अब मैं थक-हार कर अभी अ, थोड़ी देर शांत बैठी थी। मैं सोच रही थी कि मुझे करना क्या है आगे।
तो अब अ, अब आपका पति अ, जो आपकी जेठानी है, जेठानी की जो बहन है, उसके साथ स मतलब कि कहाँ है, सुखी है, कैसा है, क्या?
बहन। सुखी ही होगा, मेरी ससुराल में ही लगता है।
बात नहीं होती?
नहीं, बात नहीं र होती।
बात नहीं होती।
नहीं।
आप क्या चाहती हैं, तलाक चाहती हैं?
अ, मैं तलाक मैं मेरी मर्ज़ी नहीं है, अगर वो चाहता है तलाक करना तो मैं तलाक के लिए तैयार हो जाऊँगी, क्या करूँगी फिर मैं? अगर वो मुझे मैं इस चीज़ पे अ, 2 चीज़ें हैं, अगर वो मुझे रखना चाहता है
क्या आपको उसने अ, डिवोर्स दिया है?
अभी नहीं दिया है डिवोर्स।
डाइवोर्स नहीं दिया है, तो वो शादी कैसे कर सकता है?
विदाई का उसने कोर्ट में केस भी डाल रखा था रखा था उसके बाद बावजूद उसने दूसरी शादी कर ली और वी उस वि अ, विदाई वाले केस पर मैं कोर्ट में जाकर क गई और मैंने हर बार जज मैम से बोला कि अगर वो रखना चाहता है तो मैं रहने के लिए तैयार हूँ, आप मुझे भिजवा दीजिए।
क्या उस हाँ।
कोर्ट में में भी मेरी कोई सुनी नहीं गई और उसके बाद उसने विदाई का कोर्ट अ, मतलब केस खत्म कर दिया। अ, जज मैम के सामने विदाई का केस डालने के बाद कह रहा है कि मैंने केस तो ऐसे ही डाल रखा है, मैं इसको लेकर नहीं जाऊँगा कि कुछ भी हो जाए। अगर अ, उसी टाइम जज मैम ने कोई एक्शन लिया होता कि अ, तुमने केस एक तो विदाई का डाल रखा है, ऊपर से तुम मेरे सामने जज के सामने तुम ऐसा बोल रहे हो। तो अ, उन्होंने भी कुछ नहीं कहा।
तो क्या आपको लगता है कि यूपी की जो पुलिस है, जो वहाँ के अ, न्याय व्यवस्था है, उसने पैसा खा रखा है?
मुझे वहाँ से हाँ, उन्होंने पैसा अ, ज़रूर खा रखा होगा तभी तो एक लड़की रो रही है, परेशान है, इतना ज़्यादा हाथ-पैर जोड़ रही है आपके, उसके बावजूद उसकी मदद नहीं हो रही है, तो पैसा तो खा ही रखा होगा।
अब सोच लीजिए योगी बाबा, बुलडोज़र वाले बाबा, आपके यूपी की पीड़िता बिहार में आकर महिला विकास मंच से मदद मांगती है, जबकि कहा जाता है कि यूपी की कानून व्यवस्था सबसे सशक्त है, सबसे अच्छी है, पर एक महिला को उसका पति न्याय नहीं मिल पाता है। सोचिए आपकी कानून व्यवस्था कहाँ जा रही है। जो जज साहब है, जज साहब के सामने इनका पति इस तरह से बातें रखता है और क्या कुछ होता है आपके समक्ष है। पर ये जानेंगे कि आपके बच्चे हैं कि नहीं हैं?
नहीं, मेरे बच्चे भी नहीं हैं।
और जो आपकी जो अ, शादी हुई है पति की दूसरी, उससे बच्चे हैं?
उससे अ, उससे बच्चे का मुझे पता नहीं है। अ, नहीं कोई अ, ये नहीं पता चल पा रहा है कि उसके बच्चे हुए हैं या नहीं हैं।
कांटेक्ट में कोई नहीं है?
अ, ये पता चल कोई कहता है हैं, कोई कहता है नहीं है, कोई कहता है उसने अ अ, लास्ट टाइम मैं अ, को कोर्ट में तारीख होती है तो आता-जाता है, हाँ।
लास्ट टाइम अपने पति से कब मिली थी आप? वहीं मिले थे। अच्छा, एक सवाल और उठता है, जब जब कोई औरत अपना केस लड़ती है, आगे बढ़ती है, जब आरोप लगाती है तो उस पे एक आरोप और लगता है उसके चरित्र पर।
हाँ। मेरे चरित्र पर उसने हमेशा अ, जब से मैं अपने मायके में आई हूँ, हमेशा उसने उँगलियाँ उठाई है।
क्या उंगलियां उठाई उसने?
यही कि अ, मतलब ये मुझ पे उँगलियाँ उठाई है कि किया उसने गलत है, मुझ पे उँगलियाँ उठाई है कि मैं गलत हूँ या फिर मैं ऐसा हाँ।
कि आपके अफेयर है, पहले से आपके अफेयर, इस तरह की बातें निकल कर आ जाती हैं।
हाँ, इस तरीके से हर आदमी अगर कोई अ, अगर कोई किसी मुद्दे पे बात करता है तो अ, एक आदमी अगर उसका खुद का चरित्र नहीं साफ़ होता है ना, तो वो दूसरे पर उँगलियाँ उठाता है।
अच्छा, आपके मम्मी पापा अ, ने वो शादी नहीं रोकने की कोशिश की कि मेरे बेटी के साथ तुम्हारा भी शादी है?
मेरे मम्मी-पापा ने इतनी कोशिशें की है कि मैं बता नहीं सकती, उन्होंने हर तरीके की कोशिश की कि अ, मतलब प्यार से ही मैटर सारा सॉ अ, सॉल्व हो जाए, वहाँ तक ना पहुँचे कोई मैटर। अ, मम्मी-पापा का पूरा सपोर्ट रहा और लेकिन अ, अब 2 साल अ, 4 साल, साढ़े 4 साल हो गए हैं, पर अब फैमिली से भी अ, उनको उनको भी यही लगता है कि इंसाफ़ नहीं होने वाला तो फिर उनकी भी अ, मतलब अंदर से उनकी भी हिम्मत टूट गई है, उम्मीदें टूट ख़त्म हो गई हैं।
उम्मीदें उम्मीदें खत्म हो। अरेंज मैरिज था, लव मैरिज था?
अरेंज मैरिज थी।
अरेंज मैरिज था। अब सोच लीजिए, जो कहते हैं अरेंज मैरिज अच्छा होता है, अरेंज मैरिज का का भी रिजल्ट इस तरह से हो सकता है कि आपकी जो अ, पति है या पत्नी है, छोड़-छाड़ के भाग सकता है, दूसरे से शादी कर सकता है।
हाँ जी।
तो ये अनहोनी है, किसी के साथ हो सकता है। मैटर ये करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से अपने परिवार को संवारते हैं, कितने अच्छे लोगों से आपकी रिश्ता बनता है। अच्छा, हाँ, क्या कहना चाहती हैं?
और और मैं अ, मतलब जब वहाँ पे मैं का मैंने काफ़ी सारी कंप्लेन की प- 15-16 कंप्लेन अ, नहीं 26-27 मैम को दी है मैंने कंप्लेन की फ़ोटोकॉपी करवा के। मैंने हर जगह से कंप्लेन की, कहीं पे कोई अ, उम्मीद नहीं मुझे मतलब बची, तो मैंने परेशान होकर एक वीडियो बनाया वहाँ पे अ, जो मीडिया वाले थे उनको मैंने दिया। तो उसमें मैंने बोला था कि अ, मैं काफ़ी रो रही थी उसमें, मैं परेशान थी, हाथ जोड़कर योगी से कहा था कि अ, अगर मेरा मतलब जो भी है, मेरा हिसा- मतलब जो भी है मुझे न्याय दिलवा दीजिए आप और अगर नहीं मुझे न्याय मिला तो।
दूँगी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। तो अ, उसके बावजूद मैंने 2 महीने तक इंतज़ार किया, कुछ नहीं हुआ, कहीं से कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसके बाद फिर मैं तारीख पर गई, मैं तारीख से भी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ और मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी तो फिर मैंने वहीं पे अ, मैं ज़हर अ, मैंने ज़हर खा लिया और मैंने आत्महत्या करने की भी कोशिश की थी। उसके बाद अ, उन्नाव में निराला पार्क था, वहाँ पे मैंने हाँ, मैंने खा लिया था क्योंकि मैं मैंने इसलिए क्योंकि मैं परेशान हो चुकी थी अपनी अ, मतलब बात रखते-रखते हर जगह पे और कहीं से कोई कार्रवाई नहीं हो रही थी, नहीं मिल रही थी और बस इसी चीज़ से कि अ, अगर यहाँ पर ऐसी मतलब जहाँ पे मैं हूँ, यहाँ पे अगर कुछ हो नहीं सकता तो फिर यहाँ पे मेरा जीना ही बेकार है।
कहाँ पे? वहाँ पर आपने जहर खा लिया था। जहर क्यों खा लिया था? पर कहीं कुछ रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था।
तो फिर अ, मैंने अ, ज़हर खा लिया।
अच्छा, अभी आप महिला विकास मंच आई हैं, क्या चाहती हैं, कैसी आपको न्याय चाहिए, क्या उम्मीद है?
मुझे यही य- मुझे मैं इस उम्मीद से आई हूँ मैम से मिलने कि अ, अगर यहाँ पे मतलब मेरा हसबैंड है, ठीक है? अगर वो मुझे रखना चाहता है।
उसकी तो पहले से शादी हो गई है, एक और शादी हो गई है, तो अगर आप रहिएगा तो फिर दो-दो बीवियाँ हो जाएँगी उसकी, क्या फिर आप रहना चाहिएगा?
हाँ। नहीं, 2 भी नहीं, नहीं, दो नहीं, नहीं, 2 के साथ तो कोई मतलब मैं नहीं रह सकती कि अगर वो
नहीं रह सकती तो उसको भी वो नहीं छोड़ पाएगा और मैम ऐसा मैम भी नहीं कर पाएँगी क्योंकि कहीं न कहीं उस लड़की का भी एक लाइफ है।
हाँ। हाँ जी।
आप इस बात को समझ सकती हैं?
लेकिन स- लेकिन आप आप समझ सकते हो ना कि वो जानबूझकर आई है ना।
ठीक है, जानबूझकर आई है पर उसको मान लीजिए कि अगर उस लड़की से आपके पति को अलग कर दिया जाता है तो उस लड़की का भी लाइफ खराब हो जाएगा, एक पूरा उसका परिवार का लाइफ खराब हो जाएगा।
हाँ जी, खराब हो जाएगा।
तो
उसके परिवार ने सारा कुछ एक जाल बिछाकर मेरे साथ कि मैं मैं उसका ये म- मतलब मकसद रहा रहा है कि मैं शादी कर लूँगी तो वो छोड़ देगी।
तो आप क्या चाहती हैं, मैम से क्या क्या उम्मीद लेकर आई हैं?
मैं ये इस इस उम्मीद से आई हूँ कि अगर अ, वो मुझे रखना चाहता है उसे छोड़कर, ठीक है? तो मैं उसके साथ रहना चाह
पर ऐसा तो संभव नहीं है ना क्योंकि उसने भी तो उससे शादी किया है।
तो य- उसने अपने
तो क्या आप दोनों लोग साथ में रह सकते हैं, आप और उसकी जो दूसरी पत्नी है?
मैंने मैंने अपनी तरफ से कोई ऐसी अ, क- मतलब कोई ऐसा काम नहीं किया ना, मैंने गलती नहीं की, उसकी और उन दोनों की जानबूझ की गलतियाँ दोनों ने की है कि मेरी शादी भी हुई है मतलब हुई है और अ, कोर्ट में केस चल रहा है, वो भी विदाई का, उसके बावजूद उसने दूसरी शादी की है और उसकी फैमिली जो लड़की की फैमिली है वो सारा जानती है। उसने इस मकसद से शादी क- करवा दी है कि हाँ, शादी हो जाएगी और वो जो ल- अ, मैं हूँ, मैं उसे बाद में तलाक दे दूँगी, जब शादी हो जाएगी तो मैं तलाक द- दे दूँगी।
तो आप क्या चाहती हैं कि आपको वो छोड़ के रखे और अगर वो नहीं मानेगा, कहेगा कि मैं उसको नहीं छोड़ सकता दोनों साथ रह सकते हैं?
हाँ, कोई बात नहीं अगर वो नहीं मानता है, अगर वो नहीं, नहीं, साथ तो बिल्कुल नहीं रह सकते, साथ कैसे रह सकते हैं? एक औरत मतलब एक औरत होकर कैसे कहेगी कि मेरा हसबैंड मेरे सा मतलब एक दू- एक दूसरी और भी रखे, कोई नहीं चाहेगी।
तो आप क्या तलाक की उम्मीद कर रही हैं, तलाक चाहती हैं?
अ, अगर हाँ, अगर वो मुझे रखना चाहता है तो रखे, अगर नहीं रखना चाहता है तो फिर जो मेरा बना मतलब जो मेरे मम्मी-पापा ने दिया है और जो हाँ, और जो भी मेरा अभी तक 4 साल, साढ़े 4 साल से कोर्ट में लगा हुआ है और जो भी मैं झेल रही हूँ उन सबका हिसाब कर दे और मैं आगे आगे की लाइफ़ मेरी क्या होगी, मैं कहाँ जाऊँगी?
नहीं तो तलाक। दहेज खर्चा।
मैं मुझसे तो कोई दूसरी शादी भी नहीं मतलब करेगा नहीं क्योंकि इतना कुछ होने के बाद अ, लोग उँगलियाँ तो एक औरत पर ही उठाएँगे ना, तो मैं दूसरी शादी भी करना नहीं चाहूँगी। तो मैं मेरा जो बनता है मेरी लाइफ़ का, ठीक है? सेटलमेंट कर दे और अ, उम, अगर नहीं रखना चाहता है तो।
नहीं रखना चाहता है तो जितने भी आपने दहेज आपके द्वारा दिया गया, आपके परिवार के द्वारा जो भी आपके खर्चे आए हैं, भरण पोषण में जो भी होंगे, सेटलमेंट करना चाहते हैं।
हाँ। हाँ।
फिर शादी का कोई उम्मीद नहीं है आपका कि हमको?
क्योंकि अ, नहीं शादी कैसे हो सकती है दूसरी अ, मतलब हज़ार तरह के अ, सवाल उठते हैं ना एक औरत के अ, प्रति एक बार अगर उसकी शादी टूट जाए फिर बहुत मुश्किल हो जाती है कि दूसरी शादी हो। अगर दूसरी भी हो जाती है तो वैसे ही नशेड़ी या फिर अ, जुएबाज़ वाले आदमी मिलते हैं तो उससे अच्छा है कि मैं सिंगल ऐसे ही रहूँ।
सही है, ये भी बात सही है। वैसे देख सकते हैं कि यूपी की महिला है जो बिहार में महिला विकास मंच वीणा मानवी जी के संरक्षण में आई हुई है और उनसे उम्मीद की गुहार लगा रही है। पर कहना चाहेंगे यूपी सरकार से कि आप ऐसा क्यों करते हैं? वहां की महिलाएं अब बिहार में आ रही हैं दौड़कर इंसाफ के लिए। वहां की जो कानून व्यवस्था है, न्यायपालिका व्यवस्था है, क्यों ऐसे लोगों को इंसाफ नहीं दिला पा रहा है? सबसे बड़ा सवाल है और सबसे बड़ा सवाल उठता है यूपी पुलिस पर और माननीय योगी जी पर। वैसे महिला को लेकर आपकी क्या राय है? महिला का जो बातें हैं, आप इस इन बातों से कितना सहमति रखते हैं? जिस तरह से महिला ने कहा कि हमको अगर नहीं रखना चाहते हैं तो सेटलमेंट कर दे, मेरा जितना तिलक दिया गया था, जो दहेज दिया गया था, वो तमाम चीजों देकर मेरे मेरा क्लियर कर दिया जाए, मैं अपना स्वयं जिंदगी है मैं गुजार लूंगी। वैसे वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। मैं था आप सभी का भाई तेजा और आप सभी देख रहे थे Headline Bharat. उम्मीद करते हैं कि इस महिला को न्याय मिलेगा महिला विकास मंच के द्वारा और एक न्यायपूर्ण इनका फैसला आएगा और इनके हक में फैसला आएगा। वैसे आप सभी देख रहे थे Headline Bharat. जय हिंद, जय बिहार।